नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही जबरदस्त रेमेडी लेकर आया हूँ, जिसको अपनाकर आप अपने गंदे पीले दांतों को बिल्कुल सफेद कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसको अपनाकर आप अपने दांतों में हो रही सड़न को भी दूर कर सकते हैं। दोस्तों, इस रेमेडी में इस्तेमाल होने वाली चीजों को आप बहुत ही आसानी से अपने आसपास की दुकानों से ही प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस रेमेडी में मैं कुछ चीजों का इस्तेमाल करूंगा जिनसे एक बहुत ही जबरदस्त फार्मूला तैयार होगा। वह आपके गंदे पीले दांतों को पूरी तरह से रोग मुक्त कर देगा और वह आपके गंदे पीले दांतों को पूरी तरह से सफेद बना देगा और साथ ही आपके दांतों में हो रही सड़न को भी दूर कर देगा। दोस्तों, दांतों का पीला हो जाना या दांतों में कैविटी हो जाना, ये चीजें इंसान को बहुत ही परेशान करती हैं, क्योंकि जब ये एक बार हमारे दांतों में लग जाती हैं तो आसानी से नहीं जाती। दोस्तों, दांतों में जब कीड़ा लग जाता है या कैविटी हो जाती है तो हमें बहुत परेशानी होती है, क्योंकि इस परेशानी के कारण हम रात भर सो भी नहीं पाते हैं। हमारे दांतों में इतना दर्द होता है, इतनी परेशानी होती है कि हम किसी से बयान नहीं कर सकते। दोस्तों, इस रेमेडी में मैं जिन चीज़ों का इस्तेमाल करूंगा वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही चुनी हुई है, क्योंकि इनके मिश्रण से जो नुस्खा तैयार होगा वह हमारे दांतों में हो रही कैविटी को भी दूर कर देगा और हमारे दांतों में सड़न की प्रॉब्लम को भी समाप्त कर देगा। चलिए दोस्तों, अब हम इस नुस्खे को बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले जिस चीज़ का इस्तेमाल करना है उस चीज़ का नाम है दोस्तों लौंग। यहाँ दोस्तों आप इस तरह से इन लौंगों को देख रहे हैं, आपको इसी तरह से ये लौंग लेनी है और इनका इस तरह से बारीक पाउडर बना लेना है। तो दोस्तों, लौंग का पाउडर बनाने के बाद आपको इस तरह से आधा चम्मच लौंग का पाउडर एक खाली बाउल में इस तरह से निकाल लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको इसके अंदर दूसरी चीज़ ऐड करनी है, वो है दोस्तों नमक। दोस्तों, नमक की मात्रा आपको इसके अंदर इतनी ऐड करनी है, यानी कि जितनी मात्रा में आपने लौंग का पाउडर ऐड किया है उतनी ही मात्रा में आपको नमक इसके अंदर ऐड करना है। तो दोस्तों, इन दोनों चीज़ों की मात्रा आपको बिल्कुल बराबर रखनी है। इसके बाद दोस्तों आपको इसके अंदर तीसरी चीज़ ऐड करनी है, वो है दोस्तों कड़वा तेल। जहाँ दोस्तों यानी कि मस्टर्ड ऑयल। तो दोस्तों मस्टर्ड ऑयल यानी कि कड़वे तेल की मात्रा आपको इसके अंदर रखनी है आधा चम्मच, यानी कि तीनों चीज़ों की मात्रा आपको इसके अंदर बराबर रखनी है। तो दोस्तों आधा चम्मच के करीब आपको इसके अंदर कड़वा तेल ऐड करना है। इसके बाद दोस्तों आपको इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो दोस्तों, इस तरह से आप इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो दोस्तों, मिक्स करने के बाद आपको इसे अपने दांतों पर किस तरह से अप्लाई करना है वो हम आपको बताते हैं। आप इसे उंगली के द्वारा भी ले सकते हैं और ब्रश के द्वारा भी ले सकते हैं। दोस्तों, आपको इस तरह से इस नुस्खे को लेना है और अपने दांतों पर एक से दो मिनट हल्के हाथ से रब करना है। दोस्तों, यह नुस्खा आपके दांतों में जो कैविटी हो रही है उसको भी फायदा पहुंचाएगा और आपके दांतों पर जो पीली परत जमा है उसको भी यह साफ करेगा। क्योंकि दोस्तों, इसके अंदर हमने जिन चीजों का इस्तेमाल किया है उससे आपके दांतों में जो बादी का पानी है वह भी बाहर निकलेगा और आपके दांतों पर मसूड़ों की पकड़ भी मजबूत होगी। तो दोस्तों, ये बहुत ही लाजवाब नुस्खा है। यदि आप अपने दांतों से कैविटी और सड़न को दूर करना चाहते हैं तो आप हमारे इस नुस्खे से दिन में एक दिन में एक या दो बार जरूर अपने दांतों पर अप्लाई करें और अप्लाई करने के बाद आप पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें और पाँच मिनट के बाद आपको अपने दांतों को नॉर्मल पानी से कुल्ला कर लेना है, यानी आपको अपने दांतों को साफ कर लेना है। दोस्तों, इस नुस्खे को इस्तेमाल करके आपके दांतों में जो सड़न हो रही है वह भी दूर हो जाएगी और आपके दांतों में जो कीड़ा लग चुका था वह भी मरने के कगार पर पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, यह बहुत ही लाजवाब नुस्खा है। यदि आप अपने दांतों से सड़न और कैविटी को दूर करना चाहते हैं तो आप हमारे इस नुस्खे को एक बार जरूर आजमा कर देखें और अपने दांतों की सड़न और कीड़े जैसी समस्या को दूर करें। धन्यवाद।